जय हिंद everyone, I welcome you all to Awakening Classes. So हमने फॉरेस्टर की क्लासेस स्टार्ट करी थी, दो लेक्चर अभी तक हमने कवर करें। अपने पहले लेक्चर में हमने यूनिट्स एंड मेजरमेंट को with the help of MCQs देखा था। सेकंड लेक्चर में हमने kinematics means motion in one dimension two dimension cover करा था। आज हम लॉज ऑफ मोशन को देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है फॉर योर एग्जाम। और मैंने एक चीज़ नोटिस करी है कि जो काइनेमेटिक का लेक्चर आया था उसमें बहुत कम इनरोलमेंट थी, बहुत कम बच्चे वो देख रहे थे। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। देखो कॉन्टिन्यूटी तभी मेंटेन रहेगी जब आप सभी भी सिंसियरिटी से लेक्चर्स को कवर करेंगे, ठीक है। I hope this is clear to you. So start करते हैं लॉज ऑफ मोशन को। देखो मोशन मैंने ऑलरेडी आपको पढ़ाया हुआ है। मोशन क्या होता है? जब भी एक बॉडी क्या करती है, अपनी पोजीशन को चेंज करती है, ठीक है, अपनी पोजीशन को चेंज करती है with respect to some reference point with time, उसको बोलते हैं मोशन। फॉर एग्जांपल मेरे सामने एक फ़ोन पड़ा हुआ है, आ, वो एक नोटबुक के पास है। अगर मैं उसको थोड़ा सा डिस्प्लेस कर देता हूँ तो नोटबुक के रेफरेंस में उसकी पोजीशन जो है वो चेंज होगी। तो टाइम के साथ जब भी किसी बॉडी की पोजीशन चेंज होती है तो मैं बोलूँगा इस फोन ने मूव करा, ठीक है। तो जब भी एक बॉडी की पोजीशन चेंज होती है विद रिस्पेक्ट टू टाइम उसे कहते हैं हम मोशन। अब मोशन में कुछ लॉज हैं, फिजिक्स में कुछ लॉज हैं जो मोशन को गवर्न करते हैं, उनको हमें डिस्कस करना है। तो बेसिकली न्यूटन ने तीन लॉज दिए हैं, न्यूटन के तीन लॉज हैं जो हमें डिस्कस करने हैं, Newton first law, Newton second law, Newton third law. तो धीरे धीरे क्वेश्चन की हेल्प से हम पढ़ेंगे, एक एक लॉ को कवर करते जाएंगे, ठीक है। So moving towards question number one, inertia is the property of a body link to the tendency of a body. अब पूछ रहा है कि इनर्शिया जो है वो एक बॉडी की एबिलिटी है, प्रॉपर्टी है, to the tendency of a body to change its position, to change its direction, to change the momentum, to resist any change in its state. तो इनर्शिया क्या करता है बेसिकली? इनर्शिया अपनी पोजीशन को चेंज करवा सकता है, इनर्शिया की वजह से डायरेक्शन चेंज हो सकती है, इनर्शिया की वजह से मोमेंटम चेंज हो सकता है, या इनर्शिया रोकता है एनी चेंज इन स्टेट। मतलब इनर्शिया अपनी स्टेट चेंज होने नहीं देता। स्टेट चेंज होने का मतलब है अगर बॉडी सपोज करो रेस्ट में है तो रेस्ट से उसको मोशन में नहीं जाने देता, स्टेट चेंज का मतलब होता है। स्टेट मतलब होता है अगर रेस्ट एक स्टेट है, एक मोशन एक स्टेट है, और तीसरा डायरेक्शन एक स्टेट है, ठीक है। मोशन एक स्टेट है और डायरेक्शन एक स्टेट है। फॉर एग्जांपल आप रेस्ट में हो तो रेस्ट से मोशन में चेंज हो रहा है तो इसका मतलब बोलेंगे हम स्टेट चेंज हो रही है। अगर कोई बॉडी मोशन में है उससे रेस्ट में जा रही है तो हम बोलेंगे स्टेट चेंज हो रही है, और अगर कोई बॉडी अपनी डायरेक्शन चेंज कर रही है तो हम बोलेंगे स्टेट चेंज हो रही है, ठीक है। अब पूछा है इनमें से इनर्शिया क्या होता है। देखो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन डी। पहले खुद भी ट्राई करोगे। इनर्शिया क्या होता है? इनर्शिया एक इनएबिलिटी है। पहली बात ये इनएबिलिटी है, कोई काबिलियत नहीं है, ये हमारी इनएबिलिटी है कि हम खुद ब खुद अपनी स्टेट चेंज नहीं कर सकते। इस यूनिवर्स की कोई भी बॉडी अपनी स्टेट को खुद ब खुद चेंज नहीं कर सकती। स्टेट चेंज करने का मतलब है वो खुद ब खुद रेस्ट से मोशन में नहीं आ सकती, मोशन से रेस्ट में नहीं जा सकती, और डायरेक्शन भी खुद ब खुद चेंज नहीं हो सकती। फॉर एग्जांपल अगर मैं अभी बता रहा था आपको मेरे सामने फ़ोन पड़ा हुआ है, तो क्या वो फ़ोन खुद ब खुद मोशन में आ सकता है? नहीं आ सकता। वो रेस्ट में है तो रेस्ट में रहेगा जब तक मैं उसके ऊपर फोर्स नहीं लगाता। तो इस फोन की इनएबिलिटी है कि खुद ब खुद अपनी स्टेट चेंज नहीं कर सकता। स्टेट तभी चेंज होगी जब फोर्स लगी। इसी तरह फॉर एग्जाम्पल अगर कोई बॉडी मूव करिए, फॉर एग्जाम्पल प्लैनेट जो है वो सन के आगे पीछे घूम रहे हैं तो वो खुद ब खुद रुक नहीं सकते, ठीक है। तो उसको रोकने के लिए मुझे फोर्स लगानी पड़ेगी। थर्ड, डायरेक्शन। फॉर एग्जाम्पल आप ऐसे गाड़ी में बैठ के ऐसे जा रहे हो और आगे टर्न आ जाता है, ठीक है। अगर आप टर्न नहीं करोगे, मतलब फोर्स नहीं लगाओगे अपने स्टीयरिंग के ऊपर, तो आप टर्न नहीं कर सकते, आप सीधा यहाँ से नीचे गिर जाओगे। तो मतलब डायरेक्शन भी खुद ब खुद कोई बॉडी चेंज नहीं हो कर सकती है। अगर किसी बॉडी की हमें स्टेट को चेंज करना है तो हमें क्या लगानी पड़ती है, फोर्स, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ होनी चाहिए। तो इनर्शिया क्या होता है, इनर्शिया बॉडी की इनएबिलिटी है कि वो खुद ब खुद अपनी स्टेट चेंज नहीं कर सकती। अगर वो मोशन में है तो मोशन में ही रहेगी, रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहेगी, जिस डायरेक्शन में चल रही है उसी डायरेक्शन में ही रहेगी, वो अपनी स्टेट खुद ब खुद चेंज नहीं कर सकती। स्टेट चेंज करने के लिए हमें क्या लगानी पड़ती है, फोर्स लगानी पड़ती है, ठीक है। सर इतना सब क्यों बता रहे हो, इसलिए बता रहे हैं क्योंकि यही आपका Newton first law of motion है। पहली बात आपने याद रखनी है, आपको एग्जाम में पूछेगा Newton first law is also known as, तो आपने मार्क करना है law of inertia. Newton first law को लॉ ऑफ इनर्शिया कहते हैं। न्यूटन फर्स्ट लॉ क्या कहता है कि कोई भी बॉडी जो है इस यूनिवर्स की वो खुद ब खुद अपनी स्टेट चेंज नहीं कर सकती। अगर किसी बॉडी की स्टेट चेंज करवानी है तो हमें क्या लगानी पड़ेगी, फोर्स लगानी पड़ेगी। तो देखो न्यूटन फर्स्ट लॉ इनर्शिया को ही तो एक्सप्लेन कर रहा है, इसलिए न्यूटन फर्स्ट लॉ को लॉ ऑफ इनर्शिया कहते हैं। आई होप आपको न्यूटन फर्स्ट लॉ भी समझ आ गया होगा, लॉ ऑफ इनर्शिया भी समझ आ गया होगा। तो न्यूटन फर्स्ट लॉ को ही लॉ ऑफ इनर्शिया बोलते हैं। एक बार वापस बता देता हूँ, न्यूटन फर्स्ट लॉ यही कहता है कि हर एक बॉडी जो है इस यूनिवर्स की वो खुद ब खुद अपनी स्टेट चेंज नहीं कर सकती। मतलब खुद ब खुद वो रेस्ट से मोशन में नहीं आ सकती, मोशन से रेस्ट में नहीं जा सकती और डायरेक्शन चेंज खुद ब खुद नहीं कर सकती। अगर हमें ये करना है तो हमें क्या लगानी पड़ेगी, फोर्स लगानी पड़ेगी। That's why Newton first law is known as law of inertia. I hope this is clear to you. यहां तक आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। Moving towards question number second, when you get down from a running bus, जब आप चलती हुई बस से उतर जाते हो, ठीक है, you seem to fall forward, तो आप आगे की तरफ गिरते हो। आज तक अगर आपने चलती हुई बस में ना मेटाडोर्स में उतरे होगे ना तो आगे की तरफ गिर जाते हो ना थोड़ा सा, अगर आप तेज चलती मेटाडोर से उतरोगे या किसी भी गाड़ी से उतरोगे। ऐसा क्यों होता है पूछ रहा है, ठीक है। Due to inertia of rest की वजह से होगा, due to inertia of motion your feet comes to rest but your upper body part continues to stay in motion, या इट्स जस्ट योर हैबिट. अगर आपकी हैबिट है कि आपको आगे गिरना अच्छा लगता है जब आप गाड़ी से उतरते हो, ऑल ऑफ द अबव. ये सी तो ऐसे ही बनाया हुआ है, इन दोनों में से एक आंसर होगा, ठीक है। देखो ये बेसिकली होता है इनर्शिया की वजह से, मैं आपको समझाता हूँ। इनर्शिया क्वेश्चन पढ़ाया, Newton first law law cover किया, अब देखेंगे इनर्शिया की वजह से ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। क्वेश्चन में कहता है कि एक रनिंग बस है, चलती हुई गाड़ी से जब आप उतरते हो तो आप आगे की तरफ गिरते हो। अब ऐसा क्यों होता है? देखो आप गाड़ी में बैठे थे, गाड़ी चल रही थी, ध्यान से इस कंसेप्ट को समझना, ये हमारी आ गई बस, ठीक है, बस ऐसे ही बन सकती है, मेरी ड्राइंग स्किल्स और राइटिंग बहुत बेकार है। तो ये हमारी बस है, ये बस के बीच आप बैठे हुए हैं, तो ये बस चल रही है, ठीक है। जब ये बस चल रही है तो आप किस में थे, मोशन में। ध्यान से सुना, आप किस में थे, मोशन में। आपके ये फीट भी मोशन में थे, पाँव, आपकी अपर बॉडी भी मोशन में थी, आप पूरे मोशन में थे जब बस चल रही थी, ठीक है। बस चल रही थी, आपके फीट मोशन में थे। अब चलती हुई बस से आप उतर गए, फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पहुंच गए, ये रोड में आप उतर गए। जैसे ही आप रोड पे उतरे आपके फीट तो रेस्ट में आ गए, क्योंकि ग्राउंड जो है, आप जिस ग्राउंड में उतरे हो वो रुका हुआ है, वो अपनी प्लेस वो चल नहीं रहा है, वो रुका हुआ है, तो आपके फीट तो रेस्ट में आ गए, बट आपकी अपर बॉडी किसमें थी, मोशन में थी। भाई ये पहले मोशन में थी, इसकी इनएबिलिटी है, खुद ब खुद अपनी स्टेट चेंज नहीं कर सकता, तो इनर्शिया की वजह से ये अभी भी आगे ही जाना चाहेगा। तो आपकी अपर बॉडी अभी भी आगे जाना चाहती है, आपके फीट रेस्ट में आ जाते हैं। तो अगर आपके पाँव रुक गए हैं और आपकी अपर बॉडी आगे गिरना चाहती है तो आप आगे ही गिरोगे ना। तो बेसिकली ये किसकी वजह से हो रहा है, due to inertia of motion की वजह से। आपके फीट तो रेस्ट में आ गए, बट आपकी अपर बॉडी जो है वो अभी भी मोशन में रहना चाहती है। तो इसका आंसर ऑप्शन बी करेक्ट है, ठीक है। वापिस सुन लो, देखो आप एक चलती हुई बस में बैठे हुए थे, बस चल रही थी, ठीक है। जब बस चल रही थी तो आप मोशन में थे, आपकी अपर बॉडी, आपकी लोअर बॉडी, फीट सब मोशन में थे। जब आप बस से उतरे नीचे तो आपके फीट जो है वो ग्राउंड के साथ टच हुए, तो वो तो आगे रेस्ट में, बट आपकी अपर बॉडी इनर्शिया की वजह से अभी भी आगे मूव करना चाहती है, इसलिए आप आगे गिर जाते हो, ठीक है। आपको ये समझ नहीं ना आया, कोई टेंशन नहीं है, हम इसको दूसरे वे में समझेंगे, इनर्शिया ऑफ रेस्ट की वजह से समझेंगे। फॉर एग्जाम्पल ये आपकी बस है, ठीक है, ये आप बस पे बैठ गए, बस पे बैठे नहीं, आप मान लेते इस बार आप खड़े हो बस पे, ठीक है। अब क्या होता है, ये ड्राइवर साहब जो है ना हमारे यहाँ पे बैठे हुए जो ड्राइवर साहब हैं, ये क्या करते हैं, एकदम स्टार्ट कर देते हैं बस, आगे चलाना शुरू हो जाते हैं। तो आप कहाँ पर गिरते हो, पीछे वाली तरफ गिरते हो, ठीक है। मेटाडोर में धक्का लगा ना पीछे वाली तरफ। अब जैसे ही इसने गाड़ी स्टार्ट करके आगे चले, आप पीछे गिरते हो। इसका रीजन क्या होता है, देखो पहले आप इसमें खड़े थे, आप रेस्ट में थे, बिल्कुल रेस्ट में थे, आपकी लोअर बॉडी भी रेस्ट में थी, आपकी अपर बॉडी भी रेस्ट में थी, ठीक है। जैसे ही इसने गाड़ी चलाई, आपकी लोअर बॉडी तो आ गई मोशन में, क्यों? क्योंकि वो गाड़ी के साथ कंटेक्ट में है। तो आपकी गाड़ी चलने लगी तो वो भी लोअर बॉडी जो आपके फीट हैं वो भी मोशन में आ गए गाड़ी के साथ साथ, ठीक है, उनको मतलब मोशन का एक सेंस फील हुआ। बट आपकी अपर बॉडी तो अभी भी रेस्ट में है ना भाई, वो डायरेक्ट कंटेक्ट में नहीं है, वो अभी भी रेस्ट में है। तो आपकी अपर बॉडी अपनी जगह में रहना चाहती है, आपकी जो लोअर बॉडी है वो आगे मूव करना चाहती है, तो आपको धक्का कौन सी तरफ लगेगा, पीछे वाली तरफ। मतलब आपके पाँव को मैं आगे धकेलूं और आपकी बॉडी बाकी ऊपर वाली वैसे ही रहने दूं तो आप कहाँ गिरोगे, पीछे वाली तरफ गिरोगे। इसी वजह से जब भी एक चलती बस, जब रुकी हुई बस एकदम स्टार्ट हो जाती है तो जितने भी पैसेंजर्स होते हैं वो पीछे गिरते हैं, और एक चलती बस में जब ब्रेक लगती है सभी पैसेंजर्स आगे गिरते हैं। ये किसकी वजह से होता है, इनर्शिया की वजह से। ये चीज़ याद रखना। एक रुकी हुई बस जब मूव करती है तो वो इनर्शिया ऑफ रेस्ट की वजह से पीछे गिरते हैं पर्सन। क्यों? क्योंकि वो रेस्ट में होते हैं, गाड़ी चलती है तो अपर बॉडी जो है वो रेस्ट में ही होती है, लोअर बॉडी मोशन में आ जाती है तो वो पीछे गिरते हैं। इसी तरह जब जकदम ब्रेक बजती है तो आप आगे गिरते हो। ये सब किसकी वजह से होता है, इनर्शिया की वजह से, ठीक है। आई होप आपको इनर्शिया का ये कंसेप्ट समझ आया होगा। देखो यार फिजिक्स में ये एक एक चैप्टर ना इलेवेंथ का एक एक चैप्टर है ये, इसको समझाने में बहुत टाइम लगता है, बट मैं आपको चाहता हूँ कि एग्जाम ओरिएंटेड जितना भी है आपको MCQs के थ्रू मैं कवर करवा दूँ, एक कंसेप्चुअल क्लैरिटी आपके दिमाग में बन जाएगी। तो आपको ना जितना मैं ये पढ़ा रहा हूँ ना, कोई दस लेक्चर्स में भी इतना नहीं पढ़ाएगा, क्योंकि देखो ये फिजिक्स ऐसा सब्जेक्ट नहीं है कि आपको हर चीज़ रटनी है यहाँ पर। अगर एक बार आपके दिमाग में कंसेप्ट समझ आ गया ना, आप पेपर में जिस तरह से भी एमसीक्यू घुमा के डाल देगा ना, आप कर लोगे, ये मेरे को पता है। तो कंसेप्ट पे समझने पे जोर देना यहाँ पर। इस वीडियो को जैसे इनर्शिया एक बार में समझ नहीं आया तो दो तीन बार देख लो, आपको आपके दिमाग में कंसेप्ट घुस जाएगा, मैं इतनी गारंटी देता हूँ, ठीक है।
Moving towards question number third, the inertia of a moving object depends upon. तो इनर्शिया किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट का किस चीज़ पे डिपेंड करता है, ठीक है, momentum of the object, speed of the object, mass of the object या शेप ऑफ द ऑब्जेक्ट। देखो एक चीज़ मेरी याद रखना, इनर्शिया जो है ना वो डिपेंड करता है मास में। इनर्शिया किस पे डिपेंड करता है? मास में। जितना किसी बॉडी का मास ज़्यादा होगा उसका इनर्शिया ज़्यादा होगा। इनर्शिया क्या है? किसी बॉडी की इनएबिलिटी को वो खुद ब खुद स्टेट अपनी चेंज नहीं कर सकती। फॉर एग्जाम्पल मैं मान लेता हूँ एक बुलडोजर है ना, बुलडोजर, आप बोलोगे सर आप तो बहुत ऊपर चले गए, बुलडोजर से ही स्टार्ट किया। एक बुलडोजर है वो अपनी जगह पे रुका हुआ है, ठीक है, अगर उस बुलडोजर को आपको मूव करवाना है तो आपके लिए इजी है? बिल्कुल नहीं है, क्योंकि उस बुलडोजर का मास ज़्यादा है, उसकी वजह से उसका इनर्शिया ज़्यादा है, तो वो रेस्ट से मोशन में इतने ईजी नहीं आएगा, उसके लिए बहुत फोर्स हमें लगानी पड़ेगी। बुलडोजर की जगह एक स्मॉल सी मैं स्कूटी कर देता हूँ ना, एक स्कूटी खड़ी है, ये स्कूटी का इनर्शिया क्या होगा? स्कूटी का इनर्शिया बुलडोजर के कंपैरेटिवली कम होगा। अगर इसको आपको मूव करवाना है तो इजीली मूव करवा सकते हो, क्यों? क्योंकि इसका मास कम है, मास कम होने की वजह से इन, इसका इनर्शिया कम है, तो अगर ये रेस्ट में है तो इसको मोशन में मूव करने में इतनी दिक्कत नहीं आएगी, बट बुलडोजर को मूव करने में बहुत दिक्कत आती है। तो बेसिकली इनर्शिया किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट का किस पे डिपेंड करता है? मास ऑफ द ऑब्जेक्ट में। जितना ज़्यादा मास होगा उतना उस बॉडी का इनर्शिया होगा, ये पॉइंट आपने याद रखना है, ठीक है। Moving towards next question, question number four, the quantity of motion in a body is known as. किसी बॉडी में कितना मोशन है, कितना मोशन किसी बॉडी में कंटेन है वो क्या बताता है हमें? Quantity of motion contain in a body, इस चीज़ को कौन सी बॉडी हमें बताती है? मोमेंटम बताता है, वेलोसिटी बताती है, स्पीड, एक्सेलरेशन। देखो वेलोसिटी, स्पीड, एक्सेलरेशन तीनों ही मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। वेलोसिटी क्या होता है? वेलोसिटी होता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, स्पीड होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। ये बताया था कौन सी स्केलर है कौन सी वेक्टर है, बार बार नहीं बताऊंगा। एक्सेलरेशन क्या होता है? Velocity upon time. Momentum basically क्या होता है? कितना मोशन किसी बॉडी में है, ठीक है, कोई बॉडी में कितना मोशन है वो बताता है मोमेंटम। आप बोलोगे सर ये क्या डेफिनेशन है? देखो पहले आप मोमेंटम का फॉर्मूला समझो। मोमेंटम होता है मास इंटू वेलोसिटी, ठीक है। एक बॉडी का मास है उसको उसकी वेलोसिटी के साथ मल्टीप्लाई कर दो तो क्या बन जाता है मोमेंटम। इसका सिंबल होता है पी, ठीक है। मोमेंटम का सिंबल एम नहीं होता, पी होता है, ये चीज़ आपने याद रखना है। ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, ये भी कहीं पे लिख लो साथ साथ, वेक्टर क्वांटिटी है। अगर एग्जाम में इसके यूनिट पूछ रहे हैं तो मास के क्या यूनिट होते हैं? किलोग्राम। वेलोसिटी क्या क्या होते हैं? मीटर पर सेकंड, तो इसके यूनिट बन जाएंगे किलोग्राम मीटर पर सेकंड, ये भी याद कर लो, ठीक है। मोमेंटम क्लियर। बेसिकली मोमेंटम पता क्या बताता है? मोमेंटम बताता है इफेक्ट ऑफ मोशन, मतलब क्वांटिटी ऑफ मोशन मतलब इफेक्ट ऑफ मोशन। उस बॉडी के मोशन की वजह से किसी बॉडी पे कितना इफेक्ट आएगा वो क्या बताता है हमें? मोमेंटम बताता है। सर कैसे समझेंगे? देखो कैसे समझेंगे इस चीज़ को। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मोमेंटम होता है मास इंटू वेलोसिटी, मोमेंटम होता है मास इंटू वेलोसिटी। अब मैं फॉर एग्जांपल मैं करता हूँ, मेरे मेरे को ना मेरी ड्रीम कार है रूबिकॉन, ठीक है। ये एक पहाड़ी है, एक बहुत बड़ी पहाड़ी है, इसके नीचे मैं ना अपनी कार खड़ी कर देता हूँ। मैं नई नई कार ली है भाई, तो मैंने पहाड़ी के नीचे खड़ी कर दी, ठीक है। अब इस पहाड़ी से एक बार गिरता है पाँच किलो का पत्थर नीचे, ठीक है, और एक बार गिरता है 50 किलो का पत्थर इसी गाड़ी के ऊपर। अब मुझे एक चीज़ बताओ, जब ये 5 किलो का पत्थर गिरेगा इससे गाड़ी ज़्यादा टूटेगी या 50 केजी के पत्थर के गिरने से टूटेगी? किस केस में टूटेगी? 50 केजी। इसका मतलब जितना ज़्यादा मास होगा उतना ज़्यादा क्या होगा, इफेक्ट होगा मोशन का। इसलिए जितना ज़्यादा मास होता है उतना ज़्यादा मोमेंटम होता है। ये चीज़ भी याद कर लो। दूसरा, अब मैं क्या करता हूँ, ये 5 किलो का पत्थर मान लेते हैं 50 किलोमीटर पर आवर की वेलोसिटी से नीचे गिर रहा है और ये 50 किलो का पत्थर 100 किलोमीटर पर आवर की वेलोसिटी से नीचे गिर रहा है। तो वेलोसिटी किसकी ज़्यादा है? इसकी ज़्यादा है। जिसकी वेलोसिटी ज़्यादा होती है उसका ही इफेक्ट भी ज़्यादा होता है। इसलिए मोमेंटम के फॉर्मूला में मास इंटू वेलोसिटी आता है। कहने का मतलब ये है कि अगर किसी बॉडी का मास ज़्यादा है तो उसका इफेक्ट ऑफ मोशन ज़्यादा होगा, अगर किसी बॉडी की वेलोसिटी ज़्यादा है तब भी उसका इफेक्ट ऑफ मोशन ज़्यादा होगा। तो quantity of motion contain in a body क्या होता है? मोमेंटम होता है, और वो किसके बराबर होता है? मास इंटू वेलोसिटी के बराबर। यूनिट किलोग्राम मीटर पर सेकंड, और कौन सी क्वांटिटी है? वेक्टर क्वांटिटी है। ये पॉइंट आपने याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। न्यूटन सेकंड लॉ जो है मोमेंटम ही एक्सप्लेन करता है, इसलिए मैंने मोमेंटम आपको पहले ही बता दिया। तो मोमेंटम क्या बताता है? Quantity of motion contain in a body. Momentum एक वेक्टर क्वांटिटी है, किलोग्राम मीटर पर सेकंड इसके यूनिट है। जितना मास होगा उतना मोमेंटम होगा, जितनी ज़्यादा वेलोसिटी होगी उतना ज़्यादा मोमेंटम होगा। सिंपल है, ठीक है। Moving towards next question, choose the incorrect alternative. इनमें से हमें जो इनकरेक्ट है ना वो सिलेक्ट करना है। Newton first law is known as the law of inertia. भाई ये तो अभी पढ़ा है, ये कैसे इनकरेक्ट हो सकता है सर, ये अभी पढ़ाया आपने। Newton first law states that if net force on a system is zero, Newton first law कहता है कि अगर किसी सिस्टम में जो पूरी फोर्स लग रही है, टोटल फोर्स, वो जीरो है, the acceleration of any particle of the system is not zero, तो एक्सेलरेशन जीरो नहीं होगी। पहली बात ये चीज़ न्यूटन फर्स्ट लॉ नहीं कहता। दूसरी बात, न्यूटन फर्स्ट लॉ ये कहता है कि अगर आपकी एक्सटर्नल फोर्स जीरो, अगर आप बाहर से कोई फोर्स ही नहीं लगा रहे हो तो वहां पर कोई भी मूवमेंट नहीं होगी। स्टेट चेंज होने के लिए फोर्स होना is very important. Third statement कहता है ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, इसका आंसर ऑप्शन बी ही है। थर्ड क्या कहता है, action and reaction act simultaneously, ये करेक्ट स्टेटमेंट है, ये गलत स्टेटमेंट नहीं है, ये अभी न्यूटन थर्ड लॉ में आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। न्यूटन फर्स्ट लॉ आपको समझ आ गया था ना, लॉ ऑफ इनर्शिया, वो कहता है कि हर एक बॉडी जो है वो अपनी स्टेट खुद ब खुद चेंज नहीं कर सकती, स्टेट चेंज करने के लिए हमें क्या लगानी पड़ती है, फोर्स लगानी पड़ती है, ठीक है। अब न्यूटन सेकेंड लॉ क्या कहता है, न्यूटन सेकेंड लॉ कहता है कि जब भी आपका क्या होगा, आप एक्सटर्नल फोर्स, जब भी आप किसी बॉडी पे बाहर से फोर्स लगाते हो तो उसका क्या चेंज होता है, मोमेंटम चेंज हो जाता है टाइम के साथ, ठीक है। ये डीपी बाई डी टी मतलब होता है डिफरेंशिएशन ऑफ मोमेंटम, मतलब चेंज ऑफ मोमेंटम, ध्यान से सुनो, change of momentum with time, तो टाइम के साथ मोमेंटम का चेंज होना that is known as external force. तो जब भी आप किसी बॉडी पे फोर्स लगाते हो तो उसका क्या चेंज होता है, मोमेंटम चेंज होता है टाइम के साथ। तो rate of change of momentum with time is known as फोर्स एक्सटर्नल, जो आप फोर्स की बात करते हो ना, फोर्स यहीं से हमारे पास देखो एक फॉर्मूला न्यूटन सेकंड लॉ से ही बनता है। न्यूटन सेकंड लॉ क्या होता है, dp by D T. अभी यहाँ से मैं एक फॉर्मूला बनाऊंगा जो आपने पढ़ा होगा। मोमेंटम क्या होता है, मास इंटू वेलोसिटी, तो ये हो जाएगा dp d by D T, force momentum की जगह मैंने लिख दिया mass into velocity. Mass constant है, यहाँ से बाहर चला जाता है, डिफरेंशिएशन नहीं आती तो भी कोई दिक्कत नहीं, बस समझो d by D T of velocity. तो ये क्या हुआ, change of velocity with time, तो वेलोसिटी अपॉन टाइम क्या होता है, एक्सेलरेशन। यहाँ से एक फॉर्मूला बन गया force is equals to mass into acceleration, और ये आपने पढ़ा हुआ है। एक्सटर्नल फोर्स किसके बराबर होती है, मास इंटू एक्सेलरेशन के बराबर, ठीक है। तो एक्सटर्नल फोर्स किसे, दो फॉर्मूले यहाँ से याद करो, एक तो एक्सटर्नल फोर्स किसके बराबर होती है, change of momentum dp by D T, और दूसरे एक्सटर्नल फोर्स किसके बराबर होती है, मास इंटू एक्सेलरेशन। मैं निकाल के बता दिया। ये दोनों ही फॉर्मूले कहाँ से डिराइव होते हैं, ये फॉर्मूले डिराइव होते हैं न्यूटन सेकंड लॉ से। न्यूटन सेकंड लॉ क्या कहता है, न्यूटन सेकंड लॉ कहता है कि जब भी आप किसी बॉडी पर एक्सटर्नल फोर्स लगाते हो उसका मोमेंटम चेंज हो जाता है विद टाइम। और यहाँ से एक फॉर्मूला बनता है कि फोर्स किसके बराबर होती है, मास इंटू एक्सेलरेशन। पेपर में क्वेश्चन न्यूमेरिकल आ सकता है, एक्सेलरेशन दी होगी, मास दिया होगा, आपने फोर्स निकालना है, ठीक है। तो फोर्स क्या होता है, फोर्स होता है, देखो फोर्स क्या चीज़ होती है, सिंपल है यार। आप एक दुकान में गए ना फॉर एग्जाम्पल, वो पुश पुल वाला गेट नहीं होता है, बस वो फोर्स है। पुश करो खुश रहो। देखो पुश के पुल का मतलब क्या होता है कि जब भी आप फोर्स की बेसिकली डेफिनेशन ये, जब आप किसी बॉडी को पुश करते हो, खींच धकेलते हो या पुल करते हो, खींचते हो, उसकी स्टेट चेंज करने के लिए, जब भी आप किसी बॉडी के ऊपर कुछ भी प्रेशर लगाते हो उसकी स्टेट चेंज करने के लिए हम उसको फोर्स कहते हैं, ठीक है। अगर आप किसी को फॉर एग्जांपल कोई एक आ, मेरे सामने फ़ोन पड़ा, इसको मैं चलाना चाहता हूँ, मैं हाथ से इसको पुश करूंगा ना या पुल करूंगा, तो बेसिकली मैं क्या लगा रहा हूँ, फोर्स लगा रहा हूँ। तो फोर्स के फॉर्मूला है ये, force equal to mass. Force के यूनिट क्या होते हैं, न्यूटन। फोर्स के यूनिट क्या होता है, न्यूटन। ऐसे भी निकाल सकते हैं फोर्स के यूनिट। मास के क्या हो गया, किलोग्राम। एक्सेलरेशन के बताए हुए मीटर पर सेकंड्स के, तो इसके यूनिट क्या आ गया फोर्स के, किलोग्राम मीटर पर सेकंड्स के। बट इसको हम न्यूटन बोलते हैं, क्या बोलते हैं, न्यूटन। न्यूटन ने कंसेप्ट दिया था, ठीक है। I hope second law cover, first law cover. First law कहता है कि कोई बॉडी खुद ब खुद अपनी स्टेट चेंज नहीं कर सकती, स्टेट चेंज करने के लिए हमें एक्सटर्नल फोर्स लगानी पड़ेगी। सेकंड लॉ कहता है कि एक्सटर्नल फोर्स जो होती है वो rate of change of momentum होता है, जितनी एक्सटर्नल फोर्स लगाओगे उतना मोमेंटम चेंज होगा टाइम के साथ। यहाँ से force equal to mass into acceleration formula निकलता है, ठीक है। अब third line very important law Newton का कहता है कि जितनी एक बॉडी दूसरी बॉडी पे फोर्स लगाती है, देखो अगर सपोज करो we have two bodies, body one body two, ठीक है। अगर एक बॉडी दूसरे बॉडी पे फोर्स लगा रही है ना, उतनी ही फोर्स दूसरी बॉडी भी इस बॉडी पे लगाएगी, बट डायरेक्शन अपोजिट होगी। तो दो बॉडीज जो हैं, ये नेगेटिव साइन जो है अपोजिट डायरेक्शन को बताता है। तो बेसिकली कहता है कि अगर इस पेपर में ऐसी स्टेटमेंट आ गई F one two is equals to minus time F two one, तो समझ जाना ये कौन सा है, न्यूटन थर्ड लॉ। ये कहता है कि एक बॉडी दूसरी बॉडी पे जितनी फोर्स लगाएगी उतनी ही दूसरी बॉडी पहली बॉडी पे फोर्स लगाएगी, बट अपोजिट डायरेक्शन में लगाएंगी। सर हमें समझ नहीं आया, मैंने एक बॉल लिया, मैंने बॉल को दीवार में फेंका, जब मैंने बॉल को दीवार में फेंका मैंने एक्शन किया, दीवार ने वापस मेरी तरफ फेंका, वो रिएक्शन किया, दोनों की डायरेक्शन क्या थी, अपोजिट। अगर मैं नॉर्थ तरफ फेंक रहा हूँ तो जो दीवार है वो साउथ तरफ फेंक रही है, तो बेसिकली डायरेक्शन अपोजिट है बट फोर्स जो है वो सेम होती है, इसको बोलते हैं Newton third law of motion. ठीक है, I hope this is clear to you. Gandhi ji कहते हैं ना, एक थप्पड़ लगाओ आगे से दूसरा थप्पड़ नहीं लगाना होता है, बट अगर आप कोई एक आपको एक थप्पड़ लगा रहा है, आप सेम इंटेंसिटी का वापस उसको थप्पड़ लगा रहे हो, that is Newton third law of motion. ऐसे नहीं करना, but Newton third law of motion यही कहता है कि एक्शन एंड रिएक्शन जो है वो साइमल्टेनियसली एक्ट करते हैं और अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं। ठीक है, आई होप तीनों लॉज यहाँ पर आपको कवर होंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। अब ये क्वेश्चन आप खुद कर लोगे। If a body net external force is zero it has, देखो अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो है, ठीक है, कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रही है, तो फोर्स का फॉर्मूला क्या पड़ा है, मास इंटू एक्सेलरेशन। तो इस केस में क्या होगा, उसकी वेलोसिटी जीरो, इस फॉर्मूले में कहीं पे आपको वेलोसिटी दिख रही है, नहीं दिख रही है तो वेलोसिटी तो हो नहीं सकता। ठीक है, जीरो एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन जीरो, देखो आपकी एक्सटर्नल फोर्स जीरो है, ये चीज जीरो है, मास इंटू एक्सेलरेशन आपका जीरो है, मास कभी किसी बॉडी का जीरो नहीं हो सकता भाई। अगर मैं फोन की बात कर रहा हूँ तो फोन भी कोई होगा सौ दो सौ ग्राम का, मेरी बात कर रहा हूँ तो मैं भी साठ किलो का होऊंगा। ठीक है, अगर कोई भी बॉडी की आप बात करो उसको कुछ ना कुछ मास तो होगा, इसका मतलब क्या जीरो हो सकता है, एक्सेलरेशन। तो जब भी अगर किसी बॉडी पे एक्सटर्नल फोर्स जीरो है, इसका मतलब एक्सेलरेशन क्या है, जीरो है। ये पॉइंट आपने समझना है। ठीक है, I hope this is also clear to you. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स तक हमने कवर कर लिया। Moving towards question number seven, force of gravitation attraction upon a bodies. बोल रहा है कि जो ग्रेविटेशन वाली फोर्स है बेसिकली वो क्या है, वो मास है, वेट है, वॉल्यूम है या नन ऑफ the above. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। देखो बेसिकली ग्रेविटेशन फोर्स को ही क्या बोलते हैं हम, वेट। फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन ही एक तरह की वेट है, मतलब जो हमारी अर्थ हमारे पर फोर्स ऑफ ग्रेविटी लगाती है उसी को बोलते हैं वेट। ठीक है, तो वेट एक फोर्स है, तो इसके यूनिट क्या होंगे, न्यूटन। मास के यूनिट क्या होते हैं, किलोग्राम। आप अगर जाते हो, आप अपना वो करवाते हो ना, आप बोलते हो कि हमें वेट करवा, बट आप वेट नहीं करवा रहे, आप अपना मास कैलकुलेट कर रहे होते हो। मशीन में आप अपना मास, आप बोलते हो ना मेरा फिफ्टी फाइव के जी वेट है, वो वेट नहीं है बेसिकली फिजिक्स की लाइन, वो आपका मास है। मास कभी भी चेंज नहीं होता, आप सन में हो, अर्थ में हो या मून में हो, आपका मास सेम रहेगा। मास होता है आपकी बॉडी में कितना मैटर है, मैंने आपको पढ़ाया हुआ है ये पहले चैप्टर में। बट वेट क्या होता है, वेट होता है आपके ऊपर कितनी फोर्स ऑफ ग्रेविटी लग रही है। आपने फोर्स का फॉर्मूला पढ़ा ना, मास इंटू एक्सेलरेशन। तो अगर आपका सपोज करो मास एम है और आपके ऊपर मैं एक्सेलरेशन ग्रेविटी की लगा दूं, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी लगा दूं, वो बन जाता है आपका वेट। वेट का फॉर्मूला होता है मास इंटू ग्रेविटी। वेट हर जगह सेम नहीं होता। अगर जिस बॉडी का वेट फॉर एग्जाम्पल अर्थ में अगर सिक्सटी है तो आई थिंक मून में वन बाई सिक्स होता है, एक बार चेक कर लेना, तो उसका छः गुना कम होगा। तो वेट जो है वो वेरी कर सकता है, मास वेरी नहीं करता। मास एक बॉडी वो मून पे खड़ी कर दो, अर्थ में सेम रहेगा। मास के यूनिट किलोग्राम होते हैं, वेट एक फोर्स है, फोर्स ऑफ ग्रेविटी को वेट बोलते हैं, उसके यूनिट न्यूटन होते हैं। तो ये चीज़ें कहीं भी लिख लेना, एग्जाम में कंफ्यूज करने के लिए क्वेश्चन आपको पूछेगा। Moving towards question number eight, linear momentum of a system remains constant if no force act on it. ठीक है, लीनियर मोमेंटम कांस्टेंट तभी होता है अगर उस पर कोई भी फोर्स एक्ट नहीं करी होगी। कौन सी फोर्स एक्ट नहीं करी, internal, external, both A and B या नन ऑफ द. अभी मैंने आपको पढ़ाया था यार, न्यूटन सेकंड लॉ क्या कहता है? फोर्स एक्सटर्नल किसके बराबर होती है? Rate of change of momentum, यही बताया ना अभी आपको, ठीक है। इंटरनल तो मैंने कहीं पे बात नहीं करी। तो बेसिकली जब भी एक्सटर्नल फोर्स जीरो होती है तो आपका मोमेंटम क्या हो जाता है? कांस्टेंट हो जाता है। आप बोलोगे कैसे हो जाता है? देखो एक फॉर्मूला होता है डिफरेंशिएशन में कि जब भी किसी चीज़ की डिफरेंशिएशन जीरो है ना, उन्होंने बोला एक्सटर्नल फोर्स जीरो है तो dp by D T external force किसके बराबर है? जीरो। तो जब भी कोई चीज़ की डिफरेंशिएशन जीरो होती है इसका मतलब वो चीज़ क्या होती है? कांस्टेंट होती है। इसका मतलब मोमेंटम हमारा कांस्टेंट होता है। कब कांस्टेंट होता है? जब हमारी एक्सटर्नल फोर्स जीरो होती है। ये मैंने आपको ऑलरेडी भी पढ़ाया यार, न्यूटन सेकंड लॉ में यही पढ़ाया ना। न्यूटन सेकंड लॉ क्या कहता है कि जो आपकी एक्सटर्नल फोर्स है वो किसके बराबर होती है? चेंज ऑफ मोमेंटम के बराबर। तो अगर आपकी एक्सटर्नल फोर्स जीरो है इसका मतलब जो है आपका मोमेंटम क्या है? कांस्टेंट है। देखो फोर्स जीरो है इसका मतलब टाइम के साथ वो चेंज नहीं हो रही, इसका मतलब वो कांस्टेंट चीज है। कांस्टेंट चीज होती है वो चेंज नहीं होती है, ठीक है। यही तो कह रहा है, ध्यान से सुनो यार, अगर आपको फिजिक्स की मैथमेटिकल लैंग्वेज नहीं आती तो अपनी देसी लैंग्वेज में समझ लो। कहते हैं कि एक्सटर्नल फोर्स जीरो है, आपने फॉर्मूला पढ़ा हुआ है कि एक्सटर्नल फोर्स किसके बराबर होता है? मोमेंटम बाय टाइम। इसका मतलब क्या है कि टाइम के साथ मोमेंटम का चेंज होना दैट इज एक्सटर्नल फोर्स। मैं बोल रहा हूँ एक्सटर्नल फोर्स जीरो है, इसका मतलब मोमेंटम टाइम के साथ चेंज नहीं हो रहा है, इसका मतलब मोमेंटम क्या है? कांस्टेंट है। अगर वो पाँच था तो वो पाँच ही रह रहा है, तो वो कांस्टेंट है, ठीक है। तो एक्सटर्नल फोर्स आएगा यहाँ पे। I hope this is clear to you. Moving towards question number nine, it is possible to walk if and if only third law of motion holds true. ठीक है, तो कहता है कि ये पॉसिबल है, अगर आप चल तभी पाओगे अगर Newton third law of motion काम करता है। ये स्टेटमेंट सही है गलत है, कौन सही है, पार्शियली सही है या गलत है? देखो ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। अगर Newton third law of motion नहीं हो आप मूव नहीं कर सकते, आप चल नहीं सकते। अब आप इसको कैसे एक्सप्लेन करो? Newton third law of motion क्या कहता है? आप जितना एक किसी बॉडी पे फोर्स लगाते हो वो भी आप पे उतनी फोर्स लगाती है, ठीक है। आप खड़े हुए, आपने चलना स्टार्ट किया, जब आपने चलना स्टार्ट किया, मेरे को यार ड्राइंग तो आती नहीं है, सपोज करो ये आपका फीट है, आप क्या, आप उठ के चल लो, मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। आप उठ के चल लो, आप क्या करते हो, आपने जो फीट के पंजे होते हैं उनसे क्या करते हो, ग्राउंड को पीछे की तरफ पुश करते हो। चल के देखो, ग्राउंड को पीछे पुश करोगे तो ग्राउंड आपको आगे लेके जाता है। अगर आप ग्राउंड को आगे पुश करते हो तो ग्राउंड आपको पीछे पुश करता है। तो जब भी आपको उल्टा चलना होता है ना तो आप अपने पाँव से आगे वाली तरफ पुश करते हो तो आपको पीछे लेके, जब आपको आगे चलना होता है आप ग्राउंड को पीछे पुश करते हो। अगर आपने भागना होता है तो आप ग्राउंड को और तेज पुश करते हो। तो जितना आप ग्राउंड के ऊपर फोर्स लगा रहे हो ग्राउंड आपको उतनी फोर्स आपको प्रोवाइड कर रहा है। अगर आप पीछे फोर्स लगा रहे हो तो आपको आगे लेके जा रहा है, अगर आप आगे लगा रहे हो तो पीछे। इसका मतलब यही है कि ग्राउंड पे आप जब चलते हो आप किसकी वजह से चल पाते हो, Newton third law of motion की वजह से, ठीक है। आई होप सिर्फ पेपर पास करने के लिए नहीं, आप समझने के लिए भी फिजिक्स समझ रहे होंगे और आपको एक कंसेप्ट भी क्लियर हो रहे होंगे। And the last question for today's lecture is, जो भी टॉपिक थे ना इस लॉज ऑफ मोशन में, एक मुझे लगता है वो रह गया इसमें, बैंकिंग ऑफ रोड वाला, वो मैं साथ साथ कवर करवा दूंगा। लास्ट क्वेश्चन, लास्ट कंसेप्ट है इंपल्स का। The direction of impulse is, impulse की क्या डायरेक्शन होती है? Same as that of net force, opposite as that of net force, same as that of final velocity या same as that of initial. अगर आपको इंपल्स का फॉर्मूला ही पता होता ना, इंपल्स बेसिकली होती है एवरेज फोर्स इनटू टाइम, ठीक है। इंपल्सिव फोर्सेज बेसिकली वो फोर्सेज होती हैं जो शॉर्ट इंटरवल ऑफ टाइम के लिए एक्ट करती हैं। फॉर एग्जांपल एक बॉल है, ठीक है, मलिंगा ने बॉल करवाई, मलिंगा को सचिन तेंदुलकर बहुत मारता था, मलिंगा ने बॉल करवाई, सचिन तेंदुलकर ने आगे बैट रखा, ठीक है, मलिंगा ने फास्ट बॉल कराई, सचिन तेंदुलकर ने जस्ट अपना बैट रखा। तो उस केस में क्या हुआ, वो बॉल और बैट का स्मॉल टाइम के लिए कंटेक्ट हुआ। तो इतनी ज़्यादा फोर्स जब स्मॉल टाइम ऑफ कंटेक्ट में आती है, छोटे टाइम के लिए एक्ट करती है, स्मॉल टाइम के लिए एक्ट करती है, उस फोर्स को बोलते हैं इंपल्सिव फोर्स। फॉर एग्जांपल एक बैट्समैन ने शॉट, विराट कोहली ने शॉट मारी और आगे कोई कैच कर रहा था, तो उसकी जो बॉल कैच वाली आई है और उसके हाथ के बीच में स्मॉल टाइम का क्या होता है, इंपैक्ट होता है। तो ऐसी फोर्सेस को बोलते हैं इंपल्सिव फोर्सेस। जब भी कोई force short interval of time के लिए एक्ट करती है उसको बोलते हैं हम इंपल्सिव फोर्सेस, ठीक है। I hope this is clear to you. और इंपल्सिव फोर्स बेसिकली हमें पता है क्या बताता है कि फोर्स का इंपैक्ट कितना है। फॉर एग्जाम्पल जब भी आप कैच करते हो तो आपके हाथ रेड हो जाते हैं ना, बेसिकली इंपल्स से हमें यही पता चलता है कि आपके हाथ पे कितना असर पड़ा। तो जो इंपल्सिव फोर्सेज होती है ना वो किस पे डिपेंड कर रही है, फोर्स पे। तो जिस डायरेक्शन में हमारी फोर्स होती है इंपल्स भी उसी डायरेक्शन में होता है, तो same as that of force. Impulse में आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है इंपल्स क्या होती है, जब भी large forces short interval of time के लिए एक्ट करते हैं that is known as impulsive force. For example अगर मैंने फुटबॉल को किक करा तो फुटबॉल और मेरे पाँव के बीच में स्मॉल इंटरवल ऑफ टाइम के लिए कंटेक्ट हुआ, मैंने बहुत ज़्यादा फोर्स लगा ली, that is known as impulsive force. Impulsive force की जो फोर्स है उसकी डायरेक्शन और इंपल्स की डायरेक्शन सेम होती है। इंपल्सिव फोर्स जो इंपल्स है उसका फॉर्मूला होता है फोर्स इनटू टाइम, ठीक है। I hope this is clear to you. ये 10 के 10 क्वेश्चन में 10 कंसेप्ट थे जो आपको समझ आएंगे। न्यूटन के तीनों लॉ कवर कर लिए। न्यूटन फर्स्ट लॉ को लॉ ऑफ इनर्शिया कहते हैं। न्यूटन सेकंड लॉ से हमने मोमेंटम का कंसेप्ट सीखा, मोमेंटम से हमने force equal to mass into acceleration का फॉर्मूला पढ़ा, Newton third law of motion को समझा, इंपल्स की, इंपल्स के बारे में पढ़ा, इनर्शिया की गाड़ी में किस तरह से चलता है इनर्शिया वो समझा, वेट और मास का डिफरेंस समझा हमने, और भी बहुत सारे जो टॉपिक्स हैं वो हमने एक ही लेक्चर में कवर कर लिए, ठीक है। I hope this is clear to you, ये आपको समझ आएगा। इससे पहले जो दो लेक्चर आए हैं वो भी देखें, और कमेंट सेक्शन में ध्यान से सुनो, कमेंट सेक्शन में आप सब अपनी ना थोड़ा ऐसे सजेशन लिखना। सजेशन मीन्स मैं चाहता हूं कि आप ना थोड़ी सी इन्वॉल्वमेंट दिखाओ कि भाई आप सच में ये लेक्चर्स कंटिन्यूशन में चाहते हो कि नहीं चाहते हो, क्योंकि I am overburdened with supervisor also और भी है, और मेरा पढ़ाने का मकसद यही है कि मतलब अगर बच्चे पढ़ रहे हैं, अगर उनको इंटरेस्ट है, अगर वो सच में इस एग्जाम की जेन्युइन तैयारी कर रहे हैं, उनको कहीं से कंटेंट नहीं मिल रहा अच्छा, तो मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है। अगर आप बिल्कुल भी मतलब ऐसे केयरलेसनेस से नहीं आओगे तो यार फिर मैं इतना कंटिन्यू नहीं कर सकता। मैं भी बहुत मतलब टाइम निकाल के आपके लिए लेक्चर करता हूँ, तो इसीलिए मैं चाहता हूँ कि आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको सीरीज़ ये चाहिए कॉन्टीन्यूसली तो ही मैं कॉन्टीन्यूसली रखूँगा, अदरवाइज उसके अकॉर्डिंगली हम देख लेंगे, ठीक है। This is it for today. और एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, इंस्टाग्राम में डेली करंट अफेयर्स आते हैं। लास्ट टाइम में करंट अफेयर रिवाइज नहीं होते, मैं आपको बता देता हूँ। तो डेली के करंट अफेयर दो पेज होते हैं, उसमें चार छः करंट अफेयर इंपॉर्टेंट दिन के लिखे होते हैं, वो देख लेना। इंस्टाग्राम हैंडल डाल दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें, पीडीएफ हम वहीं पर शेयर कर लेते हैं, ठीक है। This is it for today, thank you so much for watching.